हम इंडियन से बहुत ज़्यादा जुगाड़ू हैं, कुछ भी बच जाता है खाने पीने का सामान तो हम उसको दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, करते भी हैं। और ख़ासकर रोटियां तो हम कभी भी नहीं फेंकते। तो चलिए लेफ्ट ओवर रोटी की कुछ नई रेसिपी बनाते हैं। तो इसके लिए ना यहाँ मैंने तीन रोटी ले ली है, चपाती, और ये ना अभी सुबह की ही रोटियां है। अगर आपके पास रात की बची हुई रोटियां है तो आप उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें किसी भी तरह की रोटी का आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ मैंने ना तीन रोटी ली है, पतली पतली सी, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। यहाँ एक कढ़ाई में हम डालेंगे ऑयल। तो आप ऑयल की जगह ना घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या फिर आप मूंगफली या तिल के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इनका मीठे चीज़ों में ना ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है। तो इन तीनों में से आपके पास जो भी अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको गर्म करेंगे अच्छे से और इसमें हम डालेंगे रोटी को और इस तरह से कुछ पका करके तैयार करेंगे। इतनी अमेजिंग रेसिपी है, अगर आपने एक बार इसको बना लिया इस तरीके से तो यकीन मानिए आप जानबूझकर ना ढेर सारी रोटियां ना ज़्यादा बनाएंगे। तो देखिए इसको हमने पका लिया गोल्डन ब्राउन होने तक और अब हम इसको निकाल लेंगे। और इसी तरह से ना हम और भी जो रोटीज़ है हमारे पास उनको भी हम फ्राई कर लेंगे। तो ऑयल में डालते ही वही रोटियां फूलेगी जो आपका खाना बनाते टाइम आपकी रोटियां फूली होगी ना, वही रोटियां फूलेगी, और जो नहीं फूली होगी वो इसमें नहीं फूलेगी। देखिए तीनों रोटियों को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और देखिए सारी रोटियां यहाँ फ्राई हो गई है। तो यहाँ मैंने चार रोटी फ्राई करी है, तो एक मैंने एक्स्ट्रा क्यों करी है चलिए मैं बताती हूँ। तो यहाँ हम ले लेंगे इसको अलग प्लेट में और इसके ऊपर डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा वन। इस तरह से खाते ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है ये, तो आप एक बार ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए रोटी इतनी ज़्यादा क्रिस्पी हो गई है, आप इनको इसी तरह से भी खा सकते हैं, कुछ भी अपने मनपसंद के मसाले डाल करके बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। बस इसको चार टुकड़ों में आप कट करके फ्राई करें तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और बस इसको मसाले के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए इस सबको ना हम इस तरह से तोड़ लेंगे और अब हम इसको डालेंगे मिक्सर जार में और इसका ना एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर, पाउडर बनाकर हम तैयार कर लेंगे, क्योंकि हम इसमें दूध वगैरह कुछ नहीं ऐड कर रहे हैं तो पेस्ट नहीं बनेगा। तो देखिए इसको जो है ना हमें ग्राइंड कर लेना है और कब तक करना है ये देखिए इस तरह का चूरा इसका होना चाहिए, एकदम दानेदार बढ़िया सा चूरा जो है ना बनके तैयार हो गया है। और यहाँ रख दिए हमने कढ़ाई गैस पे गर्म होने के लिए और इसमें हम डालेंगे हाफ तिहाई कप ची क्या बोलते हैं इसको, मलाई। कभी कभी ज़बान बहुत फिसलती ना, तो मलाई डाल दी। ये घर की फ्रेश मलाई है, आप इसकी जगह मिल्क का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, यानी कि दूध का। आधा कप हम यहाँ चीनी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो तीन रोटी के लिए आधा कप चीनी सफिशिएंट रहेगी। अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ी सी इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और बस अब हमें इसको अच्छे से मिक्स करके और पका लेना है जब तक कि चीनी जो है ना मेल्ट नहीं हो जाती। कि चीनी ना अच्छे से मेल्ट हो गई है, देखने में कितना प्यारा इसका टेक्सचर लग रहा है। और अब जो रोटी हमने पीस के रखी थी उनको हम डाल देंगे और इनको अब मलाई और चीनी के साथ मिक्स करेंगे बढ़िया से। तो देखिए ये ना इस तरह से इसका कलर इतना बढ़िया लग रहा है, आपको कोई भी कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आपके पास दो चार रोटियां बच जाए तो आप फटाफट ये रेसिपी बना के तैयार कर सकते हैं। अगर आपने किसी को भी बनाकर बनाकर खिला दिया तो वो पहचान नहीं पाएंगे कि ये रेसिपी जो है ना वो रोटी से बन के तैयार हुई है। तो यहाँ हमने फ्लेवर के लिए डाल दिया है वनीला एसेंस। आप कोई भी फ्लेवर अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं अपनी चॉइस के हिसाब से। और इसकी जगह ना आप इलायची पाउडर भी बना सकते हैं घर पे और उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इलायची जो नॉर्मल है ना वो आपको लेना है, उसको कूट के उसके छिलके हटा देना है और जो अंदर के बीज होते हैं ना उनको आप कूट लीजिए, उसका पाउडर बनाकर आप इसमें डाल सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ ना हमने आधा कप डाला है डेसिकेटेड कोकोनट, मतलब खोपरे का बूरा। इससे स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और ये ना आपको किसी भी किराने की दुकान पे बहुत आसानी से मिल जाता है। मिक्स करने के बाद उसको रख दिया हमने साइड में। और यहाँ जमाने के लिए हमने ले लिया ये एक केक टिन। आपके पास जो भी थाली प्लेट अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ हमने बटर पेपर लगा दिया है ताकि हमारी जो स्वीट्स है ना वो बहुत ही आसानी से निकल जाए। इसके ऊपर भी एक घी का कोट कर देंगे और अब इसमें डाल देंगे ये पेस्ट जो हमने बना करके रखा है। इसको बनाना बहुत आसान है, आप चलते फिरते बना सकते हैं। जब भी दो चार रोटियां बन जाए बच जाए ना एक्स्ट्रा तो आप इसको बना सकते हैं। और भी ऐसे कई तरीके मैंने आपके लिए शेयर करे हैं, तो चैनल पे बहुत सारी रेसिपी से आप वहां जा कर के चेक कर सकते हैं। तो देखिए इसको बढ़िया से हमने सेट कर लिया है और इसको रख देंगे अब हम सेट होने के लिए। इतना ही सेट करना है इसको कि ये जो केक टिन गर्म हो रहा है ना अभी, बस वो ठंडा हो जाए। तो देखिए यहाँ ये ठंडा हो गया, एक घंटा हो गया इसको यहीं रखे रखे। और अब हम ना इसको डिमोल्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हम इसको उल्टा करेंगे, ऊपर से थोड़ा टेप करेंगे और ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा क्योंकि हमने इसमें बटर पेपर लगाया है ना। तो देखिए ये हमारी एकदम परफेक्ट स्वीट्स जो है ना वो बन के तैयार हो जाएगी इस तरह से। और बटर पेपर हटा देंगे और अपने मन मुताबिक पीस में इसको कट करके तैयार कर लेंगे। देखिए कट करने से ही पता चल रहा है कि ये कितना ज़्यादा परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। नो फेल रेसिपी है, आप एक बार इस तरह से इसको ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है, अच्छा लगा है तो इसको लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके बताएं, अच्छी लगी तो भी और बुरी लगी तो भी, पर कमेंट करके ज़रूर बताएं आप, मुझे पता चलेगा आपके फीडबैक क्या है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thanks for watching.